कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Amol Kasar's कॉमर्स एकेडमी को और करें अपने 11th 12th CACS CMA का सपना साकार। Download the app now.
Amol kasar आपके साथ जुड़ चुका हूं। दोस्तों आज की इस सेशन में हम लोग Contract एक्ट के बारे में समझने वाले हैं। जैसे कि पहला सवाल आपको दिख रहा है, what is contract? Yes, ये CA, CS, CA में हर बच्चे के लिए वैलिड लेक्चर है। और जो जिन बच्चों का मराठी मीडियम था या गुजराती मीडियम है, what ever, all over India से ये लेक्चर देख रहे होगे बच्चे, हर किसी को एप्लीकेबल है। अगर आप CA, CS, CA में कर रहे हो, आपको जनरल नॉलेज चाहिए कि Contract मतलब क्या है ना, समझते हैं। अब आपको मैं बताऊं कि अगर आप एग्जाम ओरिएंटेड बात करो तो Contract के लिए ना एक फॉर्मूला दिया जाता है, प्लीज स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। अब इसमें कुछ वर्ड है, डेफिनेशन बताओ आपको। देखो पहले तो डेफिनेशन मैं दिखाता हूं, फिर उस फॉर्मूला पे भी लेके जाता हूं, और 10 मिनट दीजिए आपको सारे टर्म्स वर्ड टू वर्ड हर एक चीज समझेगी, सिर्फ आपका मुझे टाइम चाहिए। Pay attention, what is in contract? देखो, an agreement enforceable by, by law is known as what? Contract. Sir कोई भी agreement, an agreement enforceable by law is a contract. इसीलिए सर मैंने एक फॉर्मूला बनाया। क्या फॉर्मूला बनाया? सी, ध्यान से देखो, Contract के दो पार्ट हो गए, एक तरफ आ गया एग्रीमेंट और दूसरी तरफ आ गया enforceability of an agreement. But ये शब्द तो अवघड़ है, है ना, डिफिकल्ट है। सर क्या एग्रीमेंट क्या होता है? अभी वहां पे नीचे दिया है कि कोई भी अगर ऑफर दे और ऑफर को अगर एक्सेप्टेंस मिल गया तो उसे क्या कहा जाता है? एग्रीमेंट। बट दोस्तों ये उदाहरण एग्जाम्पल देके मुझे समझाना पड़ेगा, और अगर आपको सारे एग्जाम्पल समझे तो आपको डेफिनेटली एक लेवल पे लिखते भी आएगा। Now come to the point, मैं आपको सब चीजें बताता हूं। सबसे पहले मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि इनफोर्सिबिलिटी ऑफ एग्रीमेंट मतलब क्या। लेकिन क्या आपको यह जानना है एग्रीमेंट क्या होता है? चलो सर वो भी देख लेते हैं। या see everyone, what is an agreement पहले पढ़ते हैं और मैं उसका एक्सप्लेनेशन आपको तुरंत दूंगा, तो इंटरप्रिटेशन भी आपको समझेगा। What is an agreement sir? According to section 2 subsection H of the Indian Contract Act, an agreement enforceable by law, उसे क्या कहा जाता है? Contract. बट सवाल यह है कि Contract एग्रीमेंट मतलब क्या सर? तो एग्रीमेंट का भी एक सेक्शन है। उन्होंने कहा कि every promise and every set of promise forming the consideration for each other is an agreement. कि जब हम प्रॉमिस देते हैं, राइट, एवरी प्रॉमिस और every set of promise forming the consideration from each other, कि मैं कह रहा हूं कि सर मैं आपसे आपकी कार खरीदना चाहता हूं और सामने वाला पार्टी कह रहा है कि हाँ मैं यही कार बेचना चाहता हूं, तो मैंने प्रॉमिस किया कि मैं 1 लाख दूंगा और उन्होंने एक्सेप्ट किया कि ठीक है आप 1 लाख दीजिए मैं आपको मेरी कार बेचता हूं, तो ऑफर दिया, ऑफर को एक्सेप्ट किया गया। अब ये क्या बन गया? एग्रीमेंट।
एग्रीमेंट समझा आपको क्या होता है? एग्रीमेंट प्लस इन्फोर्सिबिलिटी, वो भी बात समझेगा। Now question arise, what is promise sir? Promise क्या होता है? According to section 2 sub section B of the Indian Contract Act, a proposal when accepted becomes a promise sir. कि मैंने प्रपोजल दिया कि सर मैं 1 लाख दूंगा, क्या आप मुझे आपकी कार बेचोगे? यस, सामने वालों ने क्या किया, उसे एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है आप मुझे 1 लाख दीजिए मैं आपको अपनी कार बेच दूंगा। Proposal when accepted becomes a promise. देखो लिंक देखो, हमने Contract से शुरू किया, Contract में कौन से दो वर्ड आए? एग्रीमेंट और इन्फोर्सेबिलिटी। लेकिन अब एग्रीमेंट को उन्होंने समझा। एग्रीमेंट मतलब क्या? Every promise and set of promise forming the consideration for each other, इसे क्या कहेंगे? Agreement. But now question is sir what do you mean by promise, है ना, प्रॉमिस को समझना है तो दूसरा सेक्शन 2 सबसेक्शन बी क्या बोल रहा है? अ प्रपोजल when accepted, जब कोई भी प्रपोजल एक्सेप्टेड हो जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं सर? प्रॉमिस कहते हैं। Now example से समझते हैं मालिक, pay attention. X offer to sell his car for rupees 1 lakh. तो एक ने क्या किया, एक्स नाम का पर्सन है, उसने कहा कि मैं मेरी कार 1 लाख में बेचना चाहता हूं। To Y, Y accept this offer. This offer after acceptance becomes the promise and this promise is treated an agreement between X and Y. तो जो बच्चों को एग्रीमेंट नहीं समझ में आ रहा था, क्योंकि जब जब what is Contract पूछा जाएगा तो बच्चे दो वर्ड यूज करेंगे। सेक्शन 2 सबसेक्शन एच के हिसाब से Contract क्या, Contract क्या होता है? एग्रीमेंट प्लस इन्फोर्सिबिलिटी, उसे क्या कहा जाता है? Contract. But what do you mean by agreement sir? Offer जब एक्सेप्ट हो जाती है, है ना, बिकम अ प्रॉमिस, और क्या होता है सर, उसे ही एग्रीमेंट कहा जाता है। Now in other word, an agreement consist of an offer by one party and acceptance by the other. ये समझ में आएगा what is agreement, कि एक पार्टी ऑफर दे रहा है, दूसरा पार्टी उसको एक्सेप्ट कर रहा है, तो ऑफर जब एक्सेप्ट हो जाता है that is promise, और उसे क्या कहा जाएगा? एग्रीमेंट। सो आप देखो एग्रीमेंट का इक्वेशन क्या है सर? एग्रीमेंट का इक्वेशन ऑफर मतलब प्रपोजल प्लस, सिर्फ ऑफर जरूरी है क्या? नहीं सर, वो ऑफर क्या होना चाहिए? एक्सेप्टेंस भी होना चाहिए, तो वो एग्रीमेंट होगा। सर मैंने कहा कि मुझे मेरी कार बेचनी है, मैंने ऑफर दिया, सामने वाले ने उस ऑफर को एक्सेप्ट नहीं किया, क्या ये एग्रीमेंट होगा क्या? बोलो यस और नो। Answer is no. तो एग्रीमेंट ही नहीं तो क्या Contract होगा क्या? Answer is again no. तो Contract होने के लिए सबसे पहले जरूरी एलिमेंट क्या है? एग्रीमेंट। और I hope आपको एग्रीमेंट अब समझ रहा है। ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस, उसे क्या कहा जाएगा? एग्रीमेंट। यस और नो। Now Contract के एक पार्ट को हमने खत्म किया, वो है एग्रीमेंट, लेकिन दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट है what is enforceability of agreement, क्योंकि जब तक वो इन्फोर्सेबल नहीं है, लॉ का सपोर्ट नहीं है, तब तक उसे क्या नहीं कहेंगे हम लोग? Contract. तो सर सिर्फ एग्रीमेंट चलेगा क्या? Answer is no. Agreement तो चाहिए, बट साथ में क्या चाहिए? इन्फोर्सेबिलिटी। Now पढ़ते हैं और समझते हैं। Okay sir, pay attention.
What is enforceability? An agreement is said to be enforceable by law if it is created some legal obligation. मतलब ऐसा नहीं कि मैं बोल रहा हूं चलो चरस और गांजा बेच दे, मैंने ऑफर किया कि मैं गांजा बेचूंगा, सामने वाले ने क्या किया, एक्सेप्ट। सर सर एग्रीमेंट है क्या? हाँ, लेकिन इन्फोर्सेबल बाय लॉ है क्या? क्या लॉ इसे मान्यता देता है क्या? नो सर, ये तो बैन है सर, तो ये शायद इन्फोर्सेबिलिटी में ना, शायद क्या इन्फोर्सेबिलिटी में आएगा ही नहीं, तो इसे वैलिड Contract माना ही नहीं जाएगा। आगे तुम सीखोगे धीरे धीरे इस सीरीज में वैलिड, वॉइड, वॉइडेबल सब चीज में बताने वाला हूं। पहले सिर्फ समझ लीजिए, an agreement is said to be enforceable by law if it is create what legal obligation. Example आएगा, सिर्फ बने रहिए। In other word, the parties to an agreement must be bound to perform their promises and in the case of default either of them it must be intent to sue. Sue मतलब क्या सर यहाँ पे? स्यू, ध्यान से प्रोनाउंस करना बेटा, आजू बाजू लोग बैठे होंगे, क्या बोलो इसको, इस वर्ड को स्यू करना मतलब क्या? केस करना। कि मैंने एग्रीमेंट इन्फोर्सेबल बाय है, मैंने कहा मैं कार बेचना चाहता हूं या फॉर एग्जांपल मैं खरीदना चाहता हूं, ये 1 लाख है, आपने बोला ठीक है मैं भी बेचना चाहता हूं, ऑफर आया, एक्सेप्ट हुआ, एग्रीमेंट हुआ, लीगल है, इन्फोर्सेबल बाय लॉ है, और अगर आप मुंह फेरते हो कि नहीं अब मेरे को नहीं बेचनी, तो मैं आप पे केस कर सकता हूं। क्या कर सकता हूं? केस। समझते आगे। Everybody, now pay attention. In commercial or business agreement, the usual presumption that parties intend to create legal relation. तो दो बातें बेटा, अब ये कमर्शियल वर्ड आया ना तो आगे सोशल एग्रीमेंट भी होगा, और बहुत इंपॉर्टेंट बात आप सीखने वाले हो मालिक, ध्यान बनाए रखना। आपको अलग अलग देखो, Contract समझा, एग्रीमेंट समझा, लीगल इन्फोर्सिबिलिटी समझा, आगे बहुत अच्छे अच्छे एग्जाम्पल आने वाले हैं, समझिए। सर क्या हुआ, ध्यान से समझना। X offer to sell his car to Y, कितने लाख के लिए? 1 लाख। या तो समझा ऑफर किया, अब ऑफर एक्सेप्ट होना चाहिए कि नहीं? हाँ, सी वाई ने ऑफर को क्या कर लिया, एक्सेप्ट। बोलो क्या हो गया, एग्रीमेंट। मालिक यहां तक समझ रहा है क्या? X offer to sell his car to Y for rupees 1 lakh, Y accept this offer. Such an agreement between X and Y is contract because it create legal obligation. Yes sir, वो एग्रीमेंट भी है, इन्फोर्सेबल बाय लॉ भी है, तो Contract हो गया sir. Okay, in this agreement if X refuse to sell, अगर एक्स ने मना कर दिया सेल करने से, और वाई रिफ्यूज टू बाय, या तो वाई ने मना कर दिया बाय करने से, कुछ भी हो सकता है सर, Contract तो बन गया लेकिन एक्स बेचने से मना कर रहा है या वाई खरीदने से मना कर रहा है, the other party can file suit in court, court of law for the breach of contract. अब ब्रीच ये वर्ड आया, नया शब्द है सर हमारे लिए। ब्रीच का मतलब क्या होता है? तोड़ना। तोड़ना मतलब आप उस कंडीशन को फॉलो नहीं कर रहे हो, ब्रीच तोड़ रहे हो Contract को। तो कोई भी पार्टी क्या कर सकती है, केस कर सकती है। कौन से बेटा? कमर्शियल और बिजनेस एग्रीमेंट में। लेकिन सर दूसरी बात, क्या सोशल और डोमेस्टिक एग्रीमेंट भी होता है क्या? हाँ, वो क्या होता है वो समझिए।
पहले तो पढ़ लेता हूं और ध्यान से बेटा, क्योंकि आप C A, C S, C M A student हो तो ध्यान देना बहुत जरूरी है। In case of social और domestic agreement the usual presumption that the parties do not intend to create legal relation. मतलब एग्रीमेंट तो होगा but enforceability, legal relation create करने का कोई इंटेंशन में भी ना हो। क्या बताया है सर, जाते हैं और पढ़ते हैं और समझते हैं सर। एग्जाम्पल क्या हुआ, एक्स ने इनवाइट किया उसके फ्रेंड वाई को, मतलब नोबिता ने इनवाइट किया डोरेमोन को for dinner. Y accept the invitation और डोरेमोन बोला कि हाँ भाई मैं तो आ जाऊंगा। जस्ट इमेजिन ये वाली बात देखो, ये, ये सर ये वाला एग्जाम्पल भी ले सकते थे लेकिन अभी ये लेते हैं। नोबिता ने क्या कहा डोरेमोन को कि डिनर को चलते हैं, और डोरेमोन बोला हाँ आते हैं, मैं तो आ जाऊंगा भाई, तुम बोलो टाइम पे मैं तो आ जाऊंगा। लेकिन डोरेमोन है सोया हुआ, और ऐसे सोया कि उसको ध्यान में ही नहीं रहा कि मैंने किसी को प्रॉमिस किया था, उसका ऑफर मैंने एक्सेप्ट किया है कि मैं जाऊंगा करके। बट क्या हो गया, if Y fails to turn up for dinner, लेकिन मतलब डोरेमोन गया ही नहीं डिनर करने, X can not go to court to claim his loss. अरे बाप रे सर, थोड़ा और अच्छे से बताओगे सर? हाँ, नोबिता ने क्या किया, डोरेमोन को बोला कि तू डिनर करने आएगा, आज मैं मेरी तरफ से पार्टी देता हूं। ऑफर दिया नोबिता ने और डोरेमोन ने एक्सेप्ट कर दिया, तो ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस एग्रीमेंट। लेकिन ये बिजनेस एग्रीमेंट नहीं हो रहा है, ये क्या हो रहा है, सोशल या डोमेस्टिक एग्रीमेंट हो रहा है। फर्क समझो सर, कोई बड़ा डील नहीं हो रहा है, जनरल हमारा रिलेशन है, फ्रेंडशिप है सर। फ्रेंडशिप में बुलाया और वो बोला हाँ आऊंगा। डोरेमोन नोबिता ने पूरा ऑर्डर दे के रखा, हजार रुपए तक का खर्चा किया, बोला अभी भाई मेरे को बहुत हेल्प करता है, होमवर्क में हो गया, अब आपको तो पता ही है कितनी मेहरबानी है डोरेमोन की। लेकिन डोरेमोन आया ही नहीं और नोबिता ने हजार रुपया खर्चा हुआ, नुकसान हो गया। तो क्या अब नोबिता जाएगा कोर्ट में कि सर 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 ये ब्रीच ऑफ Contract हो गया? नहीं, क्योंकि एग्रीमेंट तो था बट इन्फोर्सेबिलिटी, ये डोमेस्टिक, ये कोई क्रिएट लीगल ऑब्लिगेशन क्रिएट नहीं हुआ था। समझ में आया? हाँ, लेकिन यही अगर बिजनेस डील होती मालिक, एक ही चीज समझो, एक होता है बिजनेस डील, एक होता है नॉर्मल फ्रेंडशिप वगैरह में। हम तो कितने ऐसी बातें जो है ना कि बहुत प्लान बना है कि सब बोलते हैं अरे कल ट्रिप बारिश आ रही ट्रैक वेक को जाएंगे, और कितनी बार ऐसे होता है कि हम ही उस प्लान को क्या करते, कैंसिल कर देते हैं। तो तुमने ऑफर तो पहले एक्सेप्ट किया था, अब कैंसिल कर दिया, क्या तुम्हारा दोस्त तुम पे केस करता क्या? नहीं सर, क्योंकि सोशल ऑब्लिगेशन है, ठीक है। मतलब तुमने कुछ यहाँ पे कोई ऐसी बात नहीं थी कि तुम वहां पे है ना कि कोई लीगल ऑब्लिगेशन क्रिएट ही नहीं हुआ तुम्हारा, इन शॉर्ट। आगे, Similarly, in case of domestic arrangement, parties to agreement do not intend to sue each other, so to make agreement unenforceable in law. तो यहाँ पे unenforceable है। Unenforceable मतलब क्या सर, यहाँ पे कोई भी लीगल ऑब्लिगेशन क्रिएट नहीं हुआ था, दोस्ती की बात है सर, खत्म कर दो।
राइट? यस सर। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे case study है मालिक, जो आज का सेशन खत्म हो जाएगा, लास्ट पॉइंट है बेलफोर वर्सेस बेलफोर। क्या हुआ था कि a promise by husband to pay his wife 30 जो भी पाउंड डॉलर जो भी है every month was held unenforceable as the parties never intend to be attend legal obligation. क्या हुआ, शादी करनी थी तो क्या होता है ना सर, नया नया तो बहुत सब कुछ अच्छा रहता है। अब लड़की अच्छी लगी और शादी का मतलब उसने प्रपोज किया, प्रपोज करते हुए बोला होगा देख मैं तेरे को तो आपको शॉपिंग के लिए ना हर महीने इंडियन, इंडिया में अगर मैं बात करूं, मैं हर महीने दस हज़ार रुपये दूंगा। लड़की तो खुश हो गई, बोले दस हज़ार दोगे? बोले हाँ बिंदास शॉपिंग करने जा, तू जो देख जो चाहे खरीद, बिंदास टेन थाउजेंड में दूंगा तेरे को पॉकेट मनी जैसा। लड़की बोली वाह भाई अच्छी बात है। उसको लड़का ऐसे भी अच्छा था और ये प्रॉमिस किया, उसने एक्सेप्ट किया, भाई ठीक है दस हज़ार देना, शादी कर ली। और क्या हुआ, उसने एक महीना दिया, दो महीना दिया, फिर बाद में ना शायद प्यार कम हो गया, पैसे नहीं दे रहा था। तो लड़की ने क्या किया कि मैं केस कर दूंगी, तूने प्रॉमिस किया था कि हजार रुपया देगा, मैंने शादी की, तो ये अगेन इनफोर्सेबल नहीं है, अनइनफोर्सेबल है। सर डोमेस्टिक अरेंजमेंट, मियाँ बीबी राजी तो क्या करेगा काजी, बहुत बार होता है ना कि ये घर का मामला है सर। तो यहां पे ध्यान दो क्या कहा, similarly in case of domestic arrangement parties to agreement do not intend to sue each other in the act of contract नहीं होगा सर, हम Contract एक्ट पढ़ रहे हैं, ध्यान से समझो, मैं आपको वापस एंड में रिवाइज करा के दूंगा सब, समझिए। सर आपने क्या समझा, Contract मतलब एक ही बात आपको ध्यान में आती थी, section two subsection H, contract में क्या होता है, एग्रीमेंट प्लस इन्फोर्सेबिलिटी, इसे क्या कहा जाता है, Contract. बट आपने एग्रीमेंट समझा, जब ऑफर को क्या किया जाता है, एक्सेप्ट, उसे क्या कहा जाता है, एग्रीमेंट। यस और no? Yes sir. But enforceability कि बिजनेस कमर्शियल लॉ कि मैंने कहा कि मैं आपको ये जमीन बेचने वाला हूं, सामने वाले ने कहा कि ठीक है इतने अमाउंट पे बेचने वाले हो तो मैं खरीदने को तैयार हूं, ये हमारा एक बिजनेस कमर्शियल एग्रीमेंट हो गया, Contract हो गया। और अगर किसी ने भी बेचने से या खरीदने से मना किया तो एक पार्टी दूसरे पार्टी पे केस कर सकती है। लेकिन सोशल और डोमेस्टिक की अगर बात है, मैंने मेरे फ्रेंड को इनवाइट किया कि डिनर को आ, उसने हाँ बोला, अगर नहीं आया तो ये अनइनफोर्सेबल है, मैं इस पे केस नहीं कर सकता, भले एग्रीमेंट है बट अनइनफोर्सेबल। डोमेस्टिक सर, मेरे वाइफ को मैंने प्रॉमिस किया था मैं दस हजार दूंगा, लेकिन ये हमारी अंदरूनी बात थी, मजाक मजाक में बहुत सारी सी बातें, कोई लिखा पढ़ा कुछ नहीं सर, तो ये डोमेस्टिक में आ जाता है और यहाँ पे भी अनइनफोर्सेबल है सर, यहाँ पे कुछ बेचा खरीदा कुछ नहीं था। और इसीलिए thus in the form of graphical presentation the contract can be express as under agreement plus क्या, इनफोर्सेबिलिटी ऑफ एन एग्रीमेंट। अब मेरे को बताना, यस वो Contract है कि नहीं। मैंने प्रॉमिस किया स्टूडेंट को कि मैं आपको पूरा लॉ पढ़ाऊंगा और बदले में कंसिडरेशन दस हजार मुझे फीस दो। मेरे बच्चों ने, मैंने ऑफर दिया टेन थाउजेंड फीस का, मेरे स्टूडेंट ने एक्सेप्ट किया, उन्होंने मुझे फीस पेड की, उन्होंने मुझे फीस पेड की, कंसिडरेशन बदले में उनको क्या प्रॉमिस किया, सिखाने का। तो ऑफर गया, एक्सेप्टेंस आया और यहाँ पे हमारा एग्रीमेंट हो गया। और मैं क्या लीगल मेरा ऑब्लिगेशन है क्या कि मुझे बच्चों को पढ़ाना पड़ेगा? हाँ सर।
तो एग्रीमेंट प्लस इन्फोर्सेबिलिटी, ये क्या हो गया? Contract. बोले यस और नो? Yes sir. मेरा दोस्त मुझे बोल रहा था अमोल यार चल बहुत दिन हो गए मिले नहीं, हाँ आज रात को ना डिनर का प्लान करते हैं। ठीक है, अच्छी बात है। मैंने बोला ठीक है भाई आते। उसने बस है कि ना हज़ार डेढ़ हज़ार का ऑर्डर देके रखा था, सारे फ्रेंड थे, मेरे पार्ट का ऑर्डर पाँच सौ रुपये के था ऐसे समझो, लेकिन मैं तो रिकॉर्डिंग में बिजी था एज यूजुअल, तुमको पढ़ा रहा हूँ, भूल गया। तो वो लोग क्या मुझे पे केस कर सकते हैं क्या? Answer is no. हाँ, लेकिन क्या एग्रीमेंट था क्या? उन्होंने ऑफर दिया, इनवाइट किया, मैंने एक्सेप्ट किया, तो ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस एग्रीमेंट तो हो गया, बट इन्फोर्सेबल है क्या? आंसर is no, unenforceable है। सोशल एग्रीमेंट सर Contract नहीं है तो केस नहीं होगा। मैंने मेरे वाइफ को प्रॉमिस किया तुझे हर साल दस हजार रुपये दे, हर महीने दस हजार रुपये दे दूंगा, बदले में वो क्या मिल रहा है? मतलब बदले में मतलब सर प्रॉमिस किया था, ठीक है, उसने बोला हाँ एक्सेप्ट कर लिया, देना देना करके, लेकिन ये डोमेस्टिक में चला जाता, unenforceable, again no case sir, खत्म हो गया। Contract मतलब क्या sir? Two subsection H, agreement plus enforceability of agreement, इसे क्या कहा जाएगा? Contract. यहां तक I hope आपको समझा रहेगा दोस्तों what is Contract. तो अभी आप ये लाइन पढ़ो, an agreement enforceable by law is a Contract, खत्म। कोई भी एग्रीमेंट इन्फोर्सेबल बाय लॉ उसे क्या कहा जाएगा? Contract. Agreement, offer plus acceptance, agreement. Enforceability वो भी समझा दिया, कमर्शियल इन्फोर्सेबल है, सोशल और डोमेस्टिक इन्फोर्सेबल में नहीं आते। That's all मालिक, यहां तक मेरा सब जर्नी इस लेक्चर का खत्म होता है। I hope आपको समझा रहेगा what is Contract. ये आपको टेलीग्राम पे अपने Amol Kasar AKCA नाम का Telegram Channel है, वहां पे आप ज्वाइन कर लीजिए, पीडीएफ में वहां पे शेयर करता हूं, और आप अपना एप्लीकेशन भी जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। दोस्तों यहीं पे मैं रुकता हूँ, बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।